Dastarkhwan recipe hub में आपका स्वागत है। मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी कोई भी लेटेस्ट recipe आपसे मिस ना हो।
अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Hyderabadi Aloo Toast. ये बहुत ही easy recipe है। इसके इंग्रेडिएंट नोट डाउन कर लें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने पाँच मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके ग्रेट कर लिया है। हाफ टी स्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून गरम मसाला powder, one teaspoon red chilli powder, one tablespoon green chutney add करेंगे, one tablespoon red chilli garlic chutney add करेंगे। सभी चीज़ों को आलू में अच्छे से मिक्स करेंगे। आलू का मिक्सचर हमारा रेडी है। ब्रेड की स्लाइस लेंगे और आलू का मिक्सचर हमें ब्रेड की स्लाइस पर स्प्रेड करना है। सभी साइड से इसे अच्छे से कवर कर दें। इसी तरह हम सारी ब्रेड की स्लाइस पर आलू का मिक्सचर स्प्रेड करेंगे। अब इसे हम डिप करने के लिए एक बैटर रेडी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने चार टेबलस्पून मैदा लिया है, टू टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे, स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे, पिंच हल्दी पाउडर, मिक्स करेंगे इसे। पानी से इसका हमें बैटर रेडी करना है। बैटर हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है।
एक डिश में मैंने इसे ले लिया है ताकि इसे डिप करने में आसानी हो और जो साइड पर हमने मिक्सचर लगाया है उस साइड से हमें बैटर में डिप कर लेना है। इस तरह तवा हमारा गरम है, वन टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे और मिक्सचर जो साइड पर लगाया है उसे तवे पर ऐड करेंगे। एक साइड से टोस्ट हो गया है, इसे टर्न करेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे हमें टोस्ट करना है। दोनों साइड से क्रिस्पी होते हैं तो इसे गर्मा गर्म बनाकर खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। ये रेडी है, इसे एक डिश में ले लेंगे। इसी तरह हम सारे ब्रेड रेडी कर लेंगे। अब हम इसे असेंबल करते हैं। ब्रेड की स्लाइस पर सबसे पहले हम रेड चिली गार्लिक चटनी ऐड करेंगे। इसकी recipe मैं आगे दे चुकी हूँ, आप मेरी चैनल पर देख सकते हैं। ग्रीन चटनी ऐड करेंगे, पुदीना, हरा धनिया, नमक और ग्रीन चिली में थोड़ा सा पानी डालकर मैंने ग्रीन चटनी रेडी की है। अब इस पर हम इमली की खट्टी मीठी चटनी ऐड करेंगे। इसकी recipe भी मैं आगे दे चुकी हूँ, आप मेरी चैनल पर देख सकते हैं। अब इसे हम बीच से कट करेंगे। बारीक कटी हुई प्याज और हरा धनिया ऐड करेंगे इस पर। नायलॉन सेव ऐड करेंगे। बहुत ही easy recipe है। तो लीजिए, Hyderabadi Aloo Toast हमारे रेडी हैं। इफ्तार में आप इसे ज़रूर से ट्राई करें और मेरी चैनल को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।